hello dosto, स्वागत है आपका इस channel पर। और आज हम लोग सीखने वाले हैं सेल्सियस से फारेनहाइट में बदलना। यानी कि दोस्तों जो हमको तापमान दिया रहेगा वो दिया रहेगा सेल्सियस में, और हम लोग उसको बदलने वाले हैं किसमें, फारेनहाइट में। तो दोस्तों इसके लिए एक बड़ा ही मज़ेदार सा फॉर्मूला यूज़ होता है जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि C upon five is equals to F minus बत्तीस अपॉन में नाइन। यहाँ पर सी क्या है दोस्तों, तो सेल्सियस है जी। यहाँ पर एफ क्या है दोस्तों, तो फारेनहाइट है जी। तो दोस्तों आप लोग इस फार्मूले को याद रखिएगा। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों सीधा सा एक एग्जाम्पल पर। तो दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि मानव शरीर का जो तापमान होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस हो, सो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। लेकिन दोस्तों ज़रा यहाँ पर ध्यान दीजिए, यह दिया हुआ है किसमें जी, तो सेल्सियस में। और बाय the way आप लोगों से कोई पूछ ले कि बेटा बताओ मानव शरीर का तापमान फारेनहाइट में कितना होता है, तो आप लोग क्या उसको जवाब देंगे। तो चलिए दोस्तों आज हम लोग सीख ही लेते हैं कि फारेनहाइट में क्या होगा। तो देखिए सेल्सियस में दिया है कितना, सैंतीस, और पूछ रहा है कि फारेनहाइट में कितना होगा। तो भाई हम लोग सीधा सा ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर सी का जो मान है वो कितना दिया हुआ है, सैंतीस। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे, सैंतीस अपॉन में क्या है दोस्तों, फाइव। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे, five is equals to F minus बत्तीस अपॉन में नाइन। देखिए दोस्तों सेम टू सेम वही लिखा है यहाँ पर, बस हम लोगों ने क्या किया है तो सी का मान यहाँ पर रख दिया है, कितना है, सैंतीस डिग्री। अब बस दोस्तों इसको हम लोग आसानी से सोल्व कर लेते हैं। तो आप लोगों को समीकरण सोल्व करने आता होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका गुणा इसके साथ, इसका गुणा इसके साथ। तो जब लोग ना, हम लोग नाइन का गुणा सैंतीस के साथ करेंगे तो ये आएगा three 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 is equals to five multiplied by F, कितना हुआ जी, फाइव एफ माइनस फाइव में जब बत्तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा जी, एक सौ साठ। अब हम लोग एक सौ साठ को इधर बुला लेते हैं तो तैंतीस माइनस एक सौ प्लस हो जाएगा यहाँ पर। भाई यहाँ पर तीन सौ तैंतीस है ही और एक सौ साठ को हम लोग इधर बुला लेते हैं तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। इधर है माइनस में तो इधर आएगा तो किस में हो जाएगा, प्लस में। और is equals to में क्या है, फाइव एफ। तो इसको हम लोग जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों थ्री नाइन और four is equals to five F. और इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा चार सौ तिरानबे बटा में पाँच is equals to F. अब यहाँ पर बटा में क्या हो गया, तो दोस्तों यहाँ पर गुणा में था, जैसे ही इधर आया तो किस में चला गया, भाग में। तो आइए दोस्तों हम लोग यहाँ पर भाग कर लिए हैं। तो दोस्तों जब मैंने भाग करके देखा तो ये आ रहा है 98.6। भाग करने पर कितना आया दोस्तों, 98.6 is equals to F. अब देखिए दोस्तों ये हम लोग का चेंज हो चुका है किस में जी, तो फारेनहाइट में। और अब अगर आप लोगों से कोई पूछ रहा है कि बताओ बेटा मानव शरीर का जो तापमान होता है वो फारेनहाइट में कितना होता है, तो आप लोग क्या कहेंगे, 98.6। तो दोस्तों हम लोगों ने सीख लिया कि सेल्सियस को फारेनहाइट में कैसे बदलते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को सेल्सियस से फारेनहाइट में बदलना आ चुका होगा। अगर वीडियो लगा है तो वीडियो को लाइक करें, channel पर नए हैं तो channel को subscribe करें।